कोरोना वायरस के बचाव के लिए सरकार कई प्रयोग कर रही है, लेकिन अभी भी कोरोना वायरस के प्रसार को रोक नहीं पाई है। हालांकि lockdown में इसका प्रसार कम जरूर हुआ है। प्रधानमंत्री मोदी ने lockdown की अवधि बढ़ाकर तीन मई कर दी है, लेकिन इस lockdown के कारण देश पूरी तरह से बंद है, जिसका सीधा असर देश की अर्थव्यवस्था पर पड़ रहा है। वहीं बीते दिनों से इस बात पर लगातार जोर दिया जा रहा था कि इस दौरान ऑनलाइन डिलीवरी को छूट दे दी जाएगी, लेकिन इस पर सरकार ने कहा कि lockdown के दौरान गैर ज़रूरी सामानों की ऑनलाइन डिलीवरी नहीं होगी। गौरतलब है कि lockdown बढ़ाने के बाद से ही सरकार की नई गाइडलाइन जारी हो गई है। इस गाइडलाइन में बताया गया था कि 20 अप्रैल से कुछ इलाकों में कोरोना के प्रभाव को कम देखते हुए सामान्य छूट दे दी जाएगी। इसमें ऑनलाइन खरीदी पर भी छूट लेना बताया गया था। गृह मंत्रालय ने रविवार को आदेश पारित कर कहा कि ई कॉमर्स कंपनियों के जरिए lockdown के दौरान गैर जरूरी सामानों की सप्लाई पर रोक रहेगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.